Hello Guys, फिर से हाजिर हूँ एक नई शानदार बम्पर वैकेंसी के साथ, जिसमें diploma, BTech, ITI, tenth, twelfth सभी एलिजिबल है और फ्रेशर बिल्कुल एलिजिबल है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का परमानेंट जॉब है। तो चलिए इसके डिटेल अपॉर्चुनिटी के बारे में बात करते हैं। इससे पहले यदि आप हमारे टेलीग्राम पर नहीं जुड़े हैं तो वहाँ पर जुड़ जाइए और हमारे चैनल को भी SUBSCRIBE कर लीजिए ताकि आपको पल पल job update मिलता रहेगा। technical फील्ड या कोई सा भी फील्ड में वैकेंसी आता है मैं उसको मिस नहीं करता हूं, तो इसलिए कृपया हमारे चैनल को आप SUBSCRIBE जरूर करिए। ये जो वैकेंसी निकल के आ रही है INTELLIGENCE BUREAU यानी खुफिया विभाग की तरफ से, जो होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। तो सारा चीज़ इसमें देख सकते डिटेल से दिया गया। इसमें एमटीएस और सिक्योरिटी असिस्टेंट जिसको हम एसए बोलते हैं के लिए बम्पर वैकेंसी निकला है। इसमें आपको सैलरी अच्छा खासा दिया जाएगा। इसमें देख सकते हैं स्टेट वाइज वैकेंसी दिया गया है, रीजन वाइज सारा अलग अलग रीजन में निकला है। और जिस रीजन में भी आप फिल करते हैं वहाँ का आपको डोमिसाइल होना ज़रूरी है और डोमिसाइल के साथ साथ वहाँ पर आपको लोकल लैंग्वेज का होना ज़रूरी है। जैसे यदि आप बिहार का कोई रीजन जैसे पटना से आप फिल करते हैं वहाँ के लिए आपको हिंदी होना ज़रूरी है, तो जहाँ पर मेंशन किया हुआ है। तो देख सकते हैं कैटेगरी वाइज सारा वैकेंसी डिटेल से देख सकते हैं रीजन वाइज। तो टोटल हम वैकेंसी की बात करें तो अच्छा खासा इसमें देख सकते हैं वैकेंसी है। टोटल एमटीएस के लिए बात करें तो 150 वैकेंसी है और एसए यानी एग्जीक्यूटिव पोस्ट की बात करें तो 1525 वैकेंसी है। तो अच्छा खासा इसमें दिया गया है। इसके हम सैलरी की बात करें तो आपको एसए के लिए अच्छा खासा सैलरी इक्कीस हज़ार सात सौ लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ तक दिया जाएगा। आपको डी ए टी सारा अलाउंस जोड़ के कम से कम आपको तीस हज़ार प्लस सैलरी मिलेगा। और इसमें भी आप देख सकते हैं एमटीएस के लिए भी अच्छा खासा है, अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ तक। इसमें भी आपको अच्छा खासा कम से कम पच्चीस हज़ार सैलरी आराम से मिल जाएगा। तो देख सकते हैं पे स्केल दिया गया है, ग्रुप सी का पोस्ट है। क्वालिफिकेशन आपके पास ओनली ऑन क्या होना चाहिए, सिर्फ आपके पास टेंथ का क्वालिफिकेशन है। तो दिया गया तो डिजायर में आप twelfth, I T I, B tech, diploma कोई भी है फिल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं पड़े। मेट की बात करें तो सत्ताईस साल दिया गया और सत्ताईस से पच्चीस साल अलग अलग कैटेगरी में रखा गया। आपको रिजर्वेशन एज पर रूल्स मिल जाएगा तीन साल और पाँच साल। एग्जाम की बात करें तो आपका देख सकते हैं तीन टायर में सिलेक्शन होने वाला है। और जो एमटीएस के लिए फिल करते हैं उनके लिए दो टायर और जो एसए के लिए फिल करते हैं उनके लिए तीन टायर। पहला टायर में आपके क्या होगा देख सकते हैं यहाँ पर हंड्रेड क्वेश्चन होंगे, एक घंटा आपके पास समय रहेगा। General awareness, quantity aptitude, numerical ability, reasoning, उसके बाद इंग्लिश लैंग्वेज और साथ के साथ आपके पास जनरल एप्टी स्टडीज होगा। हर एक क्वेश्चन एक मार्क के होंगे और आपके पास एक बटा चार निगेटिव मार्किंग होगा। और टायर टू में देख सकते हैं आपके पास डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा ऑफलाइन, जिसमें आपको ट्रांसलेशन या जो भी इंग्लिश लैंग्वेज के रिलेटेड सब्जेक्ट होगा। और इसमें देख सकते हैं। और फिर टायर टू किसके लिए होने वाले, जो एसए के लिए फिल करते हैं सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए, उनके लिए भी देख सकते हैं इसमें स्पोकन एबिलिटी टेस्ट होगा जो दस नंबर का होगा और अलग से इंटरव्यू पचास नंबर का। तो डिटेल्स यहाँ पर दिया गया है। इसका official notification, apply link, official website अपने टेलीग्राम चैनल पर अपडेट करता रहूँगा और इसका पीडीएफ भी अपने टेलीग्राम पर डाल दूँगा और अपने डिस्क्रिप्शन में भी मैं सारा चीज़ डाल दूँगा।
इसमें एग्जामिनेशन फ़ी की बात करें तो इसमें देख सकते हैं सारा चीज़ दिया गया डिटेल से। इसमें पचास रुपये आपको एग्जामिनेशन फ़ी देना है और प्रोसेसिंग फ़ी आपको चार सौ पचास दे सकते हैं। डिटेल्स यहाँ पर देख सकते हैं, ऑल कैंडिडेट सभी कैंडिडेट के लिए दिया गया है। इसके लास्ट डेट की बात करें तो आपका सत्रह फरवरी इसका लास्ट डेट है। इससे पहले ही आप अप्लाई कर लीजिए। वेबसाइट है W W dot M H A dot com यानी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। तो सारा चीज़ इससे पहले हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किए हैं तो कृपया हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर ले, क्योंकि मैं कोई भी जॉब अपॉर्चुनिटी आए तो उसको मिस नहीं करता।